Hello aspirants, so SBI clerk mains की तीनों शिफ्ट्स के पेपर ओवर हो चुके हैं एंड अब हम सबको इंतज़ार है कि SBI CLERK MAINS का रिज़ल्ट कब तक आएगा। तो चलिए देखते हैं प्रीवियस ट्रेंड्स क्या रहे हैं, कितना गैप रहा है हमारा लास्ट एग्ज़ाम की डेट में और फाइनल जब हमारा SBI CLERK MAINS का रिजल्ट आया है। तो बात करते हैं हम इस साल की लास्ट एग्ज़ाम डेट की। तो इस साल हमारा जो लास्ट एग्ज़ाम हुआ था मेंस का, वो हमारा हुआ था फोर्थ मार्च को। बेसिकली पेपर हमारा ट्वेंटी फिफ्थ फेब और फोर्थ मार्च को हुआ था। तो लास्ट जो पेपर हुआ था, लास्ट शिफ्ट जो हुई थी वो हुई थी फोर्थ मार्च को। अगर हम प्रीवियस ट्रेंड्स देखें तो पिछले साल की अगर हम बात करें तो लास्ट एग्ज़ाम जो हुआ था वो हुआ था फिफ्टींथ जनवरी को एंड जो रिज़ल्ट आया था वो आया था टेंथ ऑफ मार्च को। और अगर हम इन दोनों के बीच में गैप देखें तो गैप था फिफ्टी फोर डेज़ का हमारा। इसी तरह अगर हम 2021 की बात करें तो हमारा लास्ट एग्ज़ाम हुआ था ट्वेंटी फर्स्ट सितंबर को और रिज़ल्ट आया था फर्स्ट नवंबर को, गैप था हमारा फोर्टी वन डेज़ का। 2020 में हमारा एग्ज़ाम हुआ था थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को एंड एग्ज़ाम की जो रिज़ल्ट आया था वो आया था ट्वेंटी फोर्थ दिसंबर को एंड गैप था हमारा फिफ्टी फोर डेज़ का। तो अगर हम एक एवरेज लेके चलें तो हमारा forty five days minimum and fifty days तक हमारा रिज़ल्ट आ जाता है। इस अगर हम प्रीवियस ट्रेंड्स को देखें अपने, देखिए forty thirty nine days, fifty four days, forty one days, fifty four days, तो अप्रॉक्सीमेटली अगर हम एवरेज लेके चलें तो forty five to fifty days का हमें बीच में गैप चाहिए ही मेंस एग्ज़ाम की डेट में और फाइनल रिजल्ट डेट में। तो इस साल की बात करें, हमारा एग्ज़ाम हुआ था फोर्थ मार्च को। अगर हम कंपेयर करें पिछले साल से तो फिफ्टी फोर डेज़ हमें लगे थे, फिफ्टी फोर डेज़ लगे थे रिज़ल्ट आने में। अगर हमने एवरेज लिया है हमारा फोर्टी फाइव डेज़ से लेके फिफ्टी डेज़ का, तो अगर हम मेंस की रिज़ल्ट की बात करें तो यहाँ पे आपको रिज़ल्ट देखने को मिल सकता है ट्वेंटी अप्रैल के बाद ही आपको रिज़ल्ट देखने को मिल सकता है अपना मेंस का, SBI CLERK MAINS का। ट्वेंटी अप्रैल से ज़्यादा टाइम भी लग सकता है, कम टाइम बहुत रेयर चांसेस हैं, कभी-कभी पॉसिबिलिटीज़ हो सकती हैं जैसे हमने पहले देखा फोर्टी वन डेज़ और थर्टी नाइन डेज़ में। बट अगर हम एक अप्रॉक्सीमेट एवरेज लेके चलें तो ट्वेंटी अप्रैल के बाद आपका रिज़ल्ट कभी भी आपको देखने को मिल सकता है, या तो ट्वेंटी अप्रैल या तो फर्स्ट वीक ऑफ आपका May, first week of May and twenty April के बीच में आपको कभी भी अपना result SBI CLERK MAINS का देखने को मिल सकता है। तो I hope आपको एक आइडिया मिला होगा कि आपको अपना रिजल्ट कब तक देखने को मिल सकता है। और ऐसे ही अगर आपको और वीडियोस देखनी है बैंकिंग से रिलेटेड तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें। अभी के लिए बस इतना ही। हमारा telegram channel ज्वाइन करना ना भूलिएगा, Job Index नाम से है। अगर आप टेलीग्राम में जाएंगे, सर्च करेंगे तो आपको टॉप में मिल जाएगा। एंड अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें एंड औरों को साथ भी शेयर करें। Thank you.